IPL के 13 सीजन का 23 मुकाबला होगा मुकाबला राजस्थान रोल्स और रोयल चेलेंजर बैंगलोर के बीच खेला जाएगा दोनों ही टीमें अपना नोवा मैच खेलने के लिए उतरेगी दोनों टीमों के बीच काया मुकाबला दुवाई के स्टेडियम में खेला जाएगा मैच भारते समिनुसार 3 मच कर 30 मिनिट पर सुरू होगा दोनों ही टीमें अपना पिछला मैच हार चुकी है राजस्थान को दिल्ली ने हराया था तो वही बैंगलोर को पंजाब ने इस सीजन में दोनों टीमों ने अभी तक 8-8 मैच खेले है बैंगलोर ने अपने 8 मैचों में 5 में जीत दर्ज की है जबकि 3 में उसे हार का सामना करना पड़ा है दूसरी तरफ राजस्थान ने 3 मैचों में जीत दर्ज की है जबकि उसे 5 मैचों में हार का सामना करना पड़ा है अंक तालिका कि अगर बात करे तो आरसी भी 10 अंकों के साथ तीसरे स्थान पर है वही राजस्थान रोल्स के खाते में केवल 6 एंक है और वह अंक तालिका में 7 वे पाइदान पर है स्मित की कप्तानी में राजस्थान रोल्स टीम ने सुरुआत तो अच्छी की थी मगर आगे जाकर जीत की लैबर करार नहीं रख सकी तीन लागातार हार के बाद टीम ने एक मैच में जीत दर्ज की और फिर पिछला मैच दिल्ली के खिलाफ हार गई वही बैन स्टोक्स के आने से टीम निश्ची थी रूप से मजबुत हुई है लेकिन बटलर और स्टोक्स की सलामी जोडी को पिछ पर टिक कर खेलना होगा वही स्मित संजू सैमसन सुरुआती मैचों में चलने के बाद फ्लोप रहे दूसरी तरफ, RCB की टीम इस बार अपने लई में नज़र आ रही है टीम के कप्तान विराट कोली वी फोम में है पिछले मैच में वो अपने अर्दसतक से चूग गए थे उन्होंने 48 रन की पारी खेली थी राजस्थान की खिलाफ कोली डिविलियर्स को आगे बल्लेबाजी करने के लिए बुला सकते हैं ऐसे में देखना ही होगा जीत का दावेदार कोन होगा आपको कैसी लग ये वीडियो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताईए अगर आप यआ वीडियो हमारे Facebook पर देख रहे हैं तो उमारे Facebook पेज को लाइक करें अगर आप यए वीडियो YouTube क्रिकेट केसरी पर देख रहे हैं तो उमारे चैनल को सब्सक्राइब केजीए विकास चोरसिया पंज़ाब केसरी से दिल लिए झाल झाल